सुबा की खुबसूरत मौनिंग के साथ आप सभी को में तरफ से नमशकार जगे 24 से जुर्च कहीं आप और मैं हूँ आपके साथ शिल्प अशर्बा जमो कश्मीर में मोसम बदलते हुए नजर आ रहा है जमो में समय बारिश का सिल्सिला जारी हो चुका है तस्वीरियों में आप से देख सकते हैं जमो से ये तस्वीरियों हम आपको दिखा रही है जहां पर इस समय बारिश हो रही है और बीती रात सही हलकी बारिश जो है वो कई जगाओं पर देखने को मिलेगा फिलाल जमू से आप तस्वीर देख रहे हैं जहाँ पर इस समय बारिश हो रही है आपके लागे के बोसमें सुरतिहाल क्या कुछ है वो भी जरूर बताईएगा और कल भी हमने आपको अडवाईजरी बताया था कि किस परकार से जो है आप आपको सावधानी बरतनी है क्योंकि कई हिस्सों में भारी बारिश की सभावना जताईगी है और वहाँ पर आपको बता दें कि बाड़ होने की सभावना जताईगी है और साते साथ बुसकलन होने की सभावना जताईगी है लैंसलाइड होने की सभावना जताईगी है तो य इर्वाइजरी भी कल हमने आपसे जो है वो साजा की दे लेकिन फिलाल तस्वीरी आप देख सकते ही हलकी बारिश इस समय जो है वो जम्मू में हो रही है अमित जी हमारे साथ जो चुके है नानक नगर में काफे जादा बारिश हो रही है लेकिन इस समय आप देखे हलकी सी बा बारिष पर असमान में चाहें रहेंगे और साथे साथा बारिष भी आज दिन में देखने को मिल सकती है ये साफ़तों पर आप पर तस्वीर देख सकते हैं कल की बात करें तो कल भी कई इलाकों में जो है वो बारिशियों का सिलसिला जाली रहा जहां पर मैं आपको बता दूँ की रजोरी बुदल सडक पर पस्यां गिरने से तीन घंटा यातायाद जो है वो बंद रही साबा में देर रात से सुभा तक हुई बारिश से 24 सडक मार्क पर यातायाद पर भावित हुआ जीमसी अधुपूर की बात करें तो वहाँ पर भी कल जो है वो नाले का पानी अवर्फलो होने से कई वाडू में जो है वो पानी खुस गया पुंच में सुरंकोर, तहसिल, मुख्याले और गाउं दर्व, द्राबा में जो है दुकानों और घरू में पानी खुस गया मेंडर में नदी उफान पर रहने से सडकों पर जो है वो पानी भर जाने से दो घंटायात बंद रही यह कल की अपडेट में आपको दे रही हूं लेकिन आज की बात करें तो आज भी इसी परकार से मोसम रहने वाला है मोसम में काफी जादा जो है वो बदलाव इस समय देखने को मड़ रहा है और 13 अगस तक जो है वो परदेश के कई हिस्सों में बारिश की असार रहेंगे जहां पर खराब मोसम के सूरत में संभावी शेत्रों में भुसकलन, बाड और पहाड़ों से पत्थर गिरने की अशंका जो है वो संभावना जो है वो जटाएगी है लेकिन फिलाल आप ये तस्वीर देख सकते हैं इस समय जमो में मोसम काफे जादा सुहाना हो चुका है क्योंकि हुमिजीटी काफे जादा बढ़ रही थी और एक राहत के लिए जो है वो बारिश काफे जादा जरूरी होती है और इस समय आप देखिये बारिश जो है वो द लिए बिलिक्न पश्ऽे से बारिष तो बश्ञक रही है, लिकिन काफी हल्की बारिष देखने को मिली हैं। जो कल तेज वारिश सुबा सवेरे देखने को मिली अध्यицk ना मिला भी तेज वारिश यहां वारिश हो उस परकार की बारिश है तो काफी तेज बारिश भी हुई जिसके चलते आपने देखा कि किस परकार से जो है वो घरू में पानी भी जो है वो चले गया जहाँ पर कई लोगों को जो है वो नुकसान भी देखने को मिला फिलाल तस्वीरे आप देख सकते हैं इसमें मोसम बेहदी काफी जादा सुहाना हो चुका है और बारिश के सिलसला इसमें जारी है और भी तीरात से ही हल्की बारिश जो है वो देखने को मिल रही है एक तरफ बारिश हो रही है और वही पर दूसरे तरफ बच्चे भी स्कूल जाते हुए जो है वो नजर आ रही है चलिए इस बारिश के मोसम में आप कहां जाना पसंद करेंगे कहां का रुख करना पसंद करेंगे वो भी कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएगा और वीडियो की संभावना जो है वो जताए गई है एडवाईजरी भी जारी की गई है कल भी आपसे साजा किया था तो सावधानी जरूर बढ़ते नदी नालों की तरफ जो है वो बिलकुल भी ना जाएं क्योंकि नदी नाले इस समय उफान पर है फिलाल आप देख सकते ही कि बहादी मोसम जो है वो इस समय देखने को मड़ रहा है अब्दुल हमारे साथ जो चुकी है बहुत बहुत गुट मॉर्निंग आपको वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और इस समय हलकी बारिश जो है वो जमू में देखने को मड़ रही है मोसम में काफे जादा बदला हुआ ह जहाँ पर कई जगाओं पर कई हिस्सु में बारिश का सिलसला जारी है बारिश जो है वो इस समय हो रही है और गर्मी काफी जादा बढ़ रही थी जिसके चलते बारिश का होना बहदी जरूरी था और कहने की हुमी जी जी में भी थोड़ा बहुत असर जो है वो देखने को मि रही है कि इसे में हल्की बूंदा बारिश हो रही है यह नहीं कमेंट सेक्षिन पर ज़रूर बताईएगा कहीं पर भी आप जा रही हैं तो एक बार राश्टर राजमार के क्या कुछ हाल है नैशनल हाईवे के क्या कुछ हाल है वो ज़रूर आप देख लीजिएगा और उससे के बाद आगे बढ़िएगा चलिए वीडियो को जादा से जादा शेयर कीचीगा और फिलाल मुझे दीजे जाज़त बनेजिक 24 के साथ और कमेंट सेक्षिन पर अपना इलाका भी ज़रूर साजा कीचीगा मुझे दीजे जाज़त तमस्कार